नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी चैनल में। तो आज मैंने यहाँ पे दिन की शुरुआत की है सिलबट्टे के साथ में। तो मैं आज इसका इस्तेमाल करने वाली हूँ और मैंने इसको स्पेशल ख़रीदा भी है। तो चलिए इसको मैं दो पानी में अच्छी तरह से धो के सिलबट्टे को वॉश कर लेती हूँ। तो चलिए यहाँ पे चकाचक सा सिलबट्टा रेडी हो चुका है। अब मैं आ चुकी हूँ किचन में। यहाँ पे मैंने करीब 250 ग्राम छिलके वाली moongdal को करीब 4 से 5 घंटे पहले भिगो दिया था और छिलके वाली थी इसलिए मैंने इसको पहले ही दो पानी में वॉश कर लिया है। सारे छिलके इसके निकल चुके हैं, कुछ रह गए हैं तो मैं एक बार फिर वॉश कर लेती हूँ। तो देखिए दाल पूरी तरह से क्लीन हो चुकी है और छिलके भी निकल चुके हैं। कुछ छिलके रह गए हैं लेकिन खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने कटोरी में छिलके निकाल के रख दिए हैं और जो मैंने पानी निकाला था उसमें भी कुछ छिलके नज़र आ रहे हैं। तो अगर आप खाने के लिए पकौड़ी बनाएं तो छिलकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दाल को ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। 2 से 3 चम्मच पानी डाला है। अब मैंने यहाँ पे ग्राइंडिंग जार को तैयार करके एक स्मूथ पेस्ट बना के हम तैयार कर लेंगे, यानी कि यहाँ को हमें दाल को पीस के तैयार करना है। तो मैंने यहाँ पे दाल को पीसना शुरू कर दिया है। एक बार मैं इसको खोल के चेक कर लेती हूँ। तो देखिए साइड में यहाँ थोड़ी सी दाल लगी हुई है तो उसको हम निकाल के दाल में मिक्स कर देंगे और एक बार हम फिर से इसको चला के पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारी दाल पूरी तरह से पीस के तैयार हो चुकी है। देखिए एकदम स्मूथ बन के तैयार हो गई है। इसकी जब पकौड़ी बनेगी ना खूब फूली फूली सी और बढ़िया बनेगी। तो चलिए मैं इस मिक्सचर को उठा के दूसरे कमरे में रख देती हूँ और अब हम रेसिपी की आगे की तैयारी करते हैं। तो मैंने जो दाल पीसी थी उसको मैं एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और इसको हम निकाल के बोल के अंदर डाल देंगे। तो आज मैं बिल्कुल नई तरह की और यूनिक रेसिपी बनाने वाली हूँ जो आपको बेहद पसंद आएगी। तो चलिए दाल को हम रख देते हैं साइड में। अब मैंने यहाँ पे करीब 2 प्याज ली हैं और थोड़ा सा लहसुन लिया है। तो करीब मैं 4 से 5 कली लहसुन की ले लेती हूँ, काफ़ी बड़ी कली हैं और इसके हमने छिलके निकाल लेने हैं। तो प्याज को मैंने सबसे पहले छील के तैयार कर लिया है और इसको मैं लंबी लंबी स्लाइस में काट के रेडी कर दिया है। और यहाँ पे जो लहसुन था उसको हम बीच से कट लगा देंगे कि जिससे इसको पीसने में आसानी रहेगी। तो प्याज और लहसुन दोनों यहाँ पे तैयार हो चुके हैं। और मैंने यहाँ पे लौंग, दालचीनी, इलायची बड़ी, काली मिर्च और चक्री फूल लिया है, खड़े मसाले और 3 सूखी मिर्च को मैंने पहले ही पानी में भिगो के रख दिया था। तो चलिए अब चलते हैं सिलबट्टे की तरफ जो मैंने पहले से ही वॉश करके रखा हुआ है। तो चलिए अब बारी है मसाले को पीसने की।
मेरी नानी इसी तरह से सिलबट्टे पे मसाला तैयार करती थी और जब वो सब्जी बनती थी ना तो बहुत ही टेस्टी बनती थी। तो मैंने भी उनको देख के एक सिलबट्टा स्पेशल ख़रीदा है और मुझे भी कभी-कभी मन होता है तो मैं दरदरा मसाला इस पे पीस के तैयार कर लेती हूँ। तो मसाले मैंने सारे डाल दिए हैं। थोड़ा सा मैंने 2 चम्मच पानी डाला है जिससे मसाला पीसने में आसानी रहेगी। तो मैंने यहाँ पे मसाले को पीसना शुरू कर दिया है। बस थोड़ी सी मेहनत लगती है और थोड़ा सा टाइम लगता है। तो जब कभी भी मन होता है तो मैं इस पर मसाला तैयार कर लेती हूँ। और इसके पिसा हुआ मसाले से जो सब्ज़ी बनती है ना वो बहुत ही खाने में सुपर टेस्टी लगती है। तो चलिए थोड़ा थोड़ा सा मसाला पीसना मैंने शुरू कर दिया है और इसको करीब 2 से 3 बार हमें अच्छी तरह से हाथों से दबाते हुए तैयार करना है। अब मैंने सुबह नाश्ता नहीं किया था तो मुझे काफ़ी तेज़ भूख लगी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं थोड़ा सा नाश्ता कर लेती हूँ। तो मैगी बनी हुई थी तो मैंने थोड़ी सी मैगी यहाँ पे खा ली। अब मैं वापस मसाले की तरफ आ गई हूँ और मैंने इसको दूसरी बार पीसना शुरू कर दिया है, क्योंकि 2 से 3 बार इसको हमें रगड़ के पीसना पड़ता है तभी ये मसाला रेडी होता है। तो चलिए यहाँ पे हमारा ज़्यादातर मसाला पीस के तैयार हो चुका है। जब इसकी सब्ज़ी बनेगी ना तो खड़े मसालों की बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। तो मैंने मसाले को यहाँ पे सिलबट्टे से समेटना शुरू कर दिया है। और यहाँ पे मेरे पास एक छोटा सा बोल है, उसके अंदर हम इस सारे मसाले को निकाल के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने जो प्याज इस्तेमाल की थी वो नई थी, इसलिए उसमें काफ़ी चिकनाहट थी। तो चलिए मसाला हमारा यहाँ पे तैयार हो चुका है। अब मैं इस मसाले को लेकर चलती हूँ किचन के अंदर। तो मैं मसाला लेकर किचन के अंदर आ चुकी हूँ। तो मैंने यहाँ पे राइस बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। तो पानी को मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया है और राइस को भी मैंने अच्छी तरह से 2 पानी में वॉश कर लिया है। तो सबसे पहले मैं आज थोड़ा अलग तरीके से बना रही हूँ। तो मैंने 1 चम्मच घी गर्म कर लिया है, आधा चम्मच इसमें जीरा डालेंगे और खूब अच्छी तरह से चटक जाने के बाद हम गर्म पानी में इसको डाल देंगे। इससे जो तड़का लगता है ना, बहुत ही बढ़िया स्मोकी फ्लेवर आता है और बिल्कुल यूनिक टेस्ट आपको लगेगा खाने में। और साथ में मैं डाल देती हूँ यहाँ पे 2 तेज़पत्ता एक बढ़िया से फ्लेवर के लिए। तो चलिए मैंने पहले से ही राइस को धो के रख दिया है। थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक भी, और इसके पहले मैंने इसमें डाल दिए हैं चावल। तो इसको मैं यहाँ पे अच्छी तरह से एक बार चला देती हूँ और इसको हम ढक के करीब 2 से 3 विसल आने तक पका लेंगे। तो जब तक हमारे राइस बनके तैयार होते हैं, मैंने दाल के अंदर एक हरी मिर्च को काट लिया है। ये कम तीखी वाली मिर्च है, पकौड़ी में काफ़ी अच्छी लगती है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर और अच्छी तरह से हम दाल में मसालों को मिक्स कर देंगे।
तो दाल को मैंने अच्छी तरह से यहाँ पे फेंट के तैयार कर लिया है। अब इस दाल की हमने छोटी छोटी सी पकौड़ी बनानी है। तो शुरू में मैंने यहाँ पे तेल को अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर ही गर्म किया है और जो हम पकौड़ी बना रहे हैं उन्हें भी हमें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है, तब ये खूब फूल के अच्छी सी सॉफ्ट और फूली फूली सी बनती हैं। तो देखिए जितनी मैंने पकौड़ी डाली थी उससे 2 गुना ये पकौड़ी फूल के बड़ी हो चुकी हैं। तो बस इसी तरह से इनको हम दूसरी साइड अच्छी तरह से पलट देंगे और सारी पकौड़ी को हम पलटते हुए दोनों साइड घुमाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम पका लेंगे। ये पकौड़ी अगर आप ऐसे भी खाएंगे तो आपको खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगी। ऊपर से काफ़ी क्रंची होती हैं और अंदर से बिल्कुल फूली फूली सी बनके तैयार होती हैं। तो पकौड़ी हमारी यहाँ पे पूरी तरह से फ्राई हो चुकी हैं। तो इनको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर। आज मैंने यहाँ पे दाल काफ़ी भिगोई थी तो हमारी आज पकौड़ी भी ढेर सारी बनके तैयार होंगी। तो सब्जी की यहाँ पे मैंने मात्रा थोड़ी ज़्यादा ही रखी है। तो चलिए एक बार की पकौड़ी बन चुकी है और मैंने दूसरी बार की पकौड़ी बनाना भी शुरू कर दिया है। तो सेम उसी तरह से हम बाकी की सारी पकौड़ी को भी दोनों साइड पलटते हुए इनको हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। तो देखिए पकौड़ी में पूरी तरह से होल पड़ चुके हैं और खूब फूली फूली सी और सुंदर नज़र आ रही हैं और अंदर से इतनी फ्लफी है ना कि बस आप खाते ही रह जाएंगे। तो मैंने इनको दोनों साइड पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह से इनको मैंने फ्राई कर लिया है। तो चलिए इन पकौड़ी को भी हम सेम उसी तरह से प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। तो जो पैन के अंदर एक्स्ट्रा तेल है उसको हम निकाल लेंगे और ज़रूरत के अनुसार हम तेल पैन में छोड़ देंगे। तो देखिए पूरी प्लेट पकौड़ियों से भर चुकी है और मैं थोड़ा सा आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ कि अंदर से ये पकौड़ी बिल्कुल फूली फूली सी सॉफ्ट और बिल्कुल फ्लफी हैं। तो चलिए इसी तरह से हम एक दूसरी पकौड़ी भी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल जालीदार ये पकौड़ी अंदर से नज़र आ रही है। तो चलिए इसको मैंने साइड में रख दिया है। यहाँ पे हमारे जीरा राइस भी बनके तैयार हो चुके हैं। तो एक बार मैं इसको अच्छी तरह से चला देती हूँ और इनको मैं ढक के रख दूँगी साइड में। अब मैंने पैन के अंदर एक चम्मच जीरा डाला है, 2 तेज पत्ता और साथ में जो मैंने मसाला तैयार किया था वो डाल देंगे। और इसको मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और 2 से 3 मैंने हरी मिर्च ली है और मैंने इसको बीच से कट लगा दिया है और ये मिर्च कम तीखी है। इसी तरह से हम मीडियम फ्लेम पर मसाले को सुनहरा होने तक अच्छी तरह से भून लेंगे। तो मसाला हमारा यहाँ पे तैयार हो रहा है। तो बढ़िया सी खड़े मसालों की खुशबू भी आ रही है। जो खड़े मसाले होते हैं उनका स्वाद खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलिए मैंने आज ख़रीदा है एक नया चॉपर।
और इसका मैं यहाँ पे इस्तेमाल करने वाली हूँ। देखने में जितना सुंदर है उतना काम भी बहुत ही बढ़िया करता है। तो मैंने एक टमाटर लिया है, उसके मैंने यहाँ पे छोटे छोटे से टुकड़े कर दिए हैं और मैं इसकी बढ़िया से एक चॉपिंग करने वाली हूँ। साइड में मैं सब्जी को भी चेक कर रही हूँ बीच में। तो चलिए मसाले को यहाँ पे काट के मैंने टमाटर को डाल दिया है, मसाला भुन रहा है। तो मैं यहाँ पे टमाटर की चॉपिंग कर रही हूँ। देखिए कितनी आसानी से और झटपट इसमें सारी चीज़ें तैयार हो जाती हैं। और देखिए इसमें मसाले को जो हमने जो सब्जियाँ काटते हैं ना, उसको काटने का मज़ा भी खूब आता है। तो देखिए कितनी बारीक टमाटर की यहाँ पे चॉपिंग होके तैयार हो चुकी है। तो चलिए मैं इसको निकाल लेती हूँ। मसाले भी मैंने यहाँ पे जो सब्जी भून के तैयार हो रही है ना मसाला, उसको मैंने बीच में चला दिया है। इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। और जो मैंने टमाटर को चॉप करके रखा था वो भी हम मसालों में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसको भी हम थोड़ा सा यहाँ पे सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमारा टमाटर भी अच्छी तरह से पूरी तरह से सॉफ्ट यानी हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे भी हम एक बार अच्छी तरह से चला देंगे। अब मैंने यहाँ पे डाला है ग्रेवी के लिए पानी। तो करीब मैंने 1.5 से 2 गिलास पानी डाला है। ग्रेवी की मात्रा मैंने थोड़ी सी ज़्यादा रखी है क्योंकि जो हमने पकौड़ी बनाई थी ना, वो हम सब्जी में डालेंगे तो काफ़ी मात्रा में ग्रेवी को सोख लेंगे। अब मैं इसको करीब 3 से 4 मिनट के लिए ढक के पकने दूँगी मीडियम फ्लेम पे। तो चलिए यहाँ पे हमारा जब तक सब्जी की ग्रेवी तैयार हो रही है, मैं किचन को थोड़ा सा क्लीन कर लेती हूँ। काफ़ी सामान यहाँ पे बिखरा हुआ नज़र आ रहा है। तो ग्रेवी हमारी यहाँ पे बन के तैयार हो चुकी है। तो एक बार मैं इसको अच्छी तरह से चला देती हूँ। तो चलिए बढ़िया सी ग्रेवी यहाँ पे रेडी है। अब हमने जो पकौड़ी बना के रखी थी उनको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। एक साथ हमें बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि जैसे ग्रेवी ज़्यादा है ना, हम सारी पकौड़ी डालेंगे तो उस पर हमारे ऊपर छींटे आएंगे। तो चलिए मैंने थोड़ी थोड़ी करके सारी पकौड़ी ग्रेवी के अंदर डाल दी हैं। इनको मैं एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी और खुली आंच पर ही करीब 1 से 2 मिनट के लिए इनको हम पका लेंगे। तो देखिए इनको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि अंदर से काफ़ी सॉफ्ट और फ्लफी हैं। तो सब्ज़ी हमारी यहाँ पे ज़्यादातर रेडी है। हरी धनिया डाल के हम एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए बिल्कुल नई तरह की और बिल्कुल यूनिक सब्जी रेडी है। अब मैंने ली है यहाँ पे 1 चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा सा मैंने हाथों से इसको क्रश कर लिया है और 2 चम्मच तेल गरम कर लिया है, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और उसमें हम डाल देंगे ये कसूरी मेथी। और जो हमने सब्जी बना के रखी है उसके ऊपर हम एक बढ़िया सा चटकारेदार तड़का लगा देंगे। तो देखिए सब्जी कितनी डिलीशियस और चटकारेदार नज़र आ रही है और कसूरी मेथी का फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो एक बार मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। तो देखिए जब कभी भी नई सब्जी खाने का मन हो तो आप इस तरह की moong dal ki pakode ki sabji बना के खा सकते हैं। तो चलिए प्लेट में मैंने डाल लिए हैं यहाँ पे राइस और देखिए कितने बढ़िया और खिले खिले से नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पे देखिए सब्जी हमारी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। तो इसको डालेंगे हम राइस के ऊपर। और देखिए बिल्कुल नई तरह की सब्ज़ी खानी हो, हरी सब्ज़ी खाने का मन ना हो तो आप इस तरह की बिल्कुल यूनिक और आसान तरीके से बनने वाली सब्ज़ी बना सकते हैं। तो चलिए इसको एक बार टेस्ट करते हैं कि इतनी मेहनत से जो सब्ज़ी बनाई है वो कैसी बनी है। तो चलिए मैं खाने के लिए यहाँ पे बैठ गई हूँ और अच्छी तरह से राइस में सब्ज़ी को हम मिक्स करेंगे और फिर इसका स्वाद लेते हैं। तो सच में सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, आप यकीन मानिए कि आप इसको पेट भर के खाएंगे, इतनी टेस्टी बनी है। तो चलिए आप सब्जी को ट्राई कीजिएगा और पूरे परिवार के साथ राइस और चपाती के साथ सब्जी का स्वाद लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.
कितनो रहेगो तो।